हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी साथियों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel agri unique पर। आज के इस सेशन में हम चर्चा करेंगे खरपतवार वर्गीकरण के बारे में। जो भी स्टूडेंट्स चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को विजिट करके वीडियोस, पुराने वीडियोस देख लेंगे और वीडियो पसंद आए तो उन्हें लाइक कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। और आप सभी साथी हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिए और जो भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो और वीडियो कैसी लगी, ये सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे खरपतवारों के प्रसार के बारे में। खरपतवारों के प्रसार में पहला पॉइंट है मातृ पौधे से दूसरी जगह खरपतवारों के बीजों का पहुंचना क्या कहलाता है? प्रसार कहलाता है। ये इसकी परिभाषा हो गई प्रसार की, कि खरपतवारों का प्रसार कैसे होता है। और यह प्रसार जो होता है यह कई प्रकार के होते हैं जो निम्नलिखित प्रकार से हैं। पहला है अजैविक प्रसार। अजैविक प्रसार में पहला दिया है एनीमोचोरी। एनीमोचोरी का यह हवा के द्वारा जब बीजों का प्रसारण होता है, जब बीजों के प्रसारण का माध्यम हवा बनती है, तब उसे हम क्या कहते हैं? एनीमोचरी कहते हैं। और इसमें पॉइंट है, ऐसे बीज अपने आवरण पर विभिन्न प्रकार की संरचना बनाते हैं, जैसे कोमोस आख के बीजों पर एवं रसबेरी में बैलून जैसी संरचना बनती है, जिससे हवा का प्रेशर इन सीड पर ज़्यादा लगे और ज़्यादा से ज़्यादा दूर तक पहुंच सके। और नेक्स्ट देखेंगे दूसरे प्रकार है अजैविक प्रसार का दूसरा प्रकार। अजैविक प्रसार का दूसरा प्रकार है हाइड्रोचरी। हाइड्रोचरी यानी जब जल के माध्यम से बीजों का प्रसार होता है, जब जल के माध्यम से बीजों का प्रसार होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? हाइड्रोचरी कहते हैं। और तीसरा है बाराचरी। जब गुरुत्वाकर्षण बल के कारण बीजों का फैलाव होता है, यानी ऊपर से क्या कहते हैं, बीज जब पकड़ के गिरते हैं तो ये काफ़ी दूर तक उड़ते हैं और उड़ने के पश्चात धीरे धीरे नीचे गिर जाते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव से बीजों का फैलाव। इसे हम बाराचरी के नाम से जानते हैं। ये था आपका अजैविक प्रसार। दूसरा है जैविक प्रसार। जैविक प्रसार में पहला है मायर मेकोचरी। मायर मेकोचरी में जब कीटों के द्वारा अर्थात चींटियों के द्वारा खरपतवारों का प्रसार होता है, खरपतवारों के बीजों का प्रसार होता है, तो उसे हम मायर मेकोचरी कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, नेक्स्ट टॉपिक है आपका प्रकार जैविक का ऑटोचरी। ऑटोचरी का जब बीजों का प्रसारण, खरपतवारों के बीजों का प्रसारण स्वयं होता है तो उसे हम ऑटोचरी कहते हैं। तीसरा है जूचरी। जब पशुओं के माध्यम से बीजों का प्रसार होता है तो उसे हम जूचरी कहते हैं। नेक्स्ट है एंथ्रोपोचरी। एंथ्रोपोचरी का जब मनुष्य के द्वारा बीजों का प्रसार होता है तो यह एंथ्रोपोचरी कहलाता है। यह एक देश से दूसरे देश में खरपतवारों के बीजों को फैलाने में मुख्य रूप से जिम्मेदार कारक हैं। मनुष्य जो है सबसे ज़्यादा फैलाने का कार्य करता है बीजों को, खरपतवारों के बीजों को, और नियंत्रण का भी, दोनों काम साथ में करता है।
खरपतवारों की सूची कीटों और रोगों के लिए वैकल्पिक मेजबान अल्टरनेट होस्ट के रूप में कार्य करते हैं, जैसे जंगली धान। जंगली धान खरपतवार, जिसका बॉटनिकल नाम क्या है, इकाइनोक्लोआ स्पेसीज। यह कौन सी बीमारी या कीट को संरक्षण देता है? तो धान के तना छेदक को संरक्षण देता है। दूसरा है चिनापोडियम एल्बम बथुआ। बथुआ किस कीट को सहारा सहारा प्रदान करता है ऑफ सीजन में? तो मक्के के तने छेदक को, मक्के के तने छेदक को सहायता प्रदान करता है इसके जीवन चक्र को पूर्ण करने में। जब मक्का की खेती नहीं की जाती है या फिर ऑफ सीजन में होती है, तब उस समय बथुआ के ऊपर मक्के का तना छेदक अपना जीवन निर्वाह करता है। तो इसी से, इसी तरीके से अन्य खरपतवार हैं जो विभिन्न प्रकार की फसलों में लगने वाले कीट और रोगों को संरक्षण प्रदान करती हैं, सहारा प्रदान करती हैं। देख लेते हैं फटाफट। अमरेंथस स्पीसीज, जिसे चौलाई के नाम से जानते हैं, अरहर का ग्राम कैटरपिलर को संरक्षण देता है। नेक्स्ट है <coughs> नेक्स्ट है लेंटेना कैमरा। लेंटेना कैमरा आपका कपास का अमेरिकन बालवर्म को संरक्षण देता है। एविना फेटुआ जंगली जई, यह गेहूं तथा जौ के तना रोग रोली, रोली रोग का कवक को संरक्षण देता है। कौन सा? एविना फेटुआ जंगली जई रोली रोग को संरक्षण देता है। सैकरम स्पॉन्टेनियस कांस के नाम से जाने जाने वाला जो खरपतवार है, यह मक्का के डाउनी मिल्ड्यू रोग कारक को संरक्षण देता है। नेक्स्ट है सेंचरस सिलीरियस अंजन घास, यह बाजरे के अर्गट बीमारी का कवक जो होता है उसको संरक्षण प्रदान करता है। नेक्स्ट है जंगली सरसों सिनेपिस अर्बेंसिस, यह क्लब रूट या गोभी और फूल गोभी का काला पैर जो रोग होता है उसको संरक्षण प्रदान करता है जंगली सरसों। ये थे आपके कुछ विभिन्न प्रकार के खरपतवार जो रोग कारकों एवं कीटों को संरक्षण प्रदान करते थे। अब अगला पॉइंट देखेंगे। अगला पॉइंट क्या है? अगला पॉइंट है खरपतवारों के बीजों के लिए लोकप्रिय एक कहावत देख लेंगे। एक साल का बीजारोपण और सात साल की निकाई गुड़ाई का होता है, कहावत प्रसिद्ध है खरपतवारों के लिए। और दूसरा पॉइंट देखेंगे, खरपतवार बीज बैंक, यह मिट्टी में मौजूद सभी व्यवहार खरपतवार बीजों और वानस्पतिक प्रसार का भंडार है। खरपतवार बीज बैंक क्या होता है? यह मतलब मिट्टी में जो खरपतवार के सीड होते हैं वह मिट्टी में मिले हुए रहते हैं और इसी को हम खरपतवार बीज बैंक कहते हैं, जो सबसे ज़्यादा प्रसार करता है खरपतवार के बीजों को। खरपतवार बीज निकासी, मिट्टी से खरपतवार के बीज को निकालना, इसमें बीज के स्वतः अंकुरण प्लस घातक अंकुरण और प्लस चींटियों, कृंतकों, पक्षियों और अन्य एजेंटों के कारण बीज मृत्यु दर और बीज क्षय या फसल रोगजनकों के कारण यौन क्षमता का ह्रास आदि यौन क्षमता का ह्रास आदि शामिल है। तो एक खरपतवार बीज निकासी है, ये कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, आगे बढ़ेंगे। बीज सुसुप्तावस्था, यहाँ से कई बार क्वेश्चन जो है बने हुए हैं प्रश्न परीक्षा में। नेक्स्ट है आपका बीज सुसुप्ता, सीड डॉर्मेंसी क्या होती है? तो यह तीन प्रकार की होती है। पहला है वीड सीड डॉर्मेंसी, हार्पर का वर्गीकरण हार्पर ने 1977 में दिया था इस वर्गीकरण को, तो वीड सीड डॉर्मेंसी। और बीज सुसुप्ता का प्रकार देखेंगे तो पहला है अंतर्निहित या प्राथमिक सुसुप्ता। यह क्या होता है? यह आनुवंशिक कारकों एवं बीज आवरण में रासायनिक अवरोधकों के कारण होता है। जो आनुवंशिक कारण या बीज आवरण में रासायनिक अवरोधकों के कारण सुसुप्तावस्था होती है उसे हम प्राथमिक या अंतर्निहित सुसुप्तावस्था कहते हैं। दूसरा है प्रेरित या द्वितीयक सुसुप्तावस्था। द्वितीय सुसुप्तावस्था हम उसे कहेंगे जो पर्यावरणीय कारकों जैसे तापमान या जलभराव के कारण निष्क्रियता होती है, उसे हम क्या कहते हैं? प्रेरित या द्वितीयक सुसुप्ता अवस्था कहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे बल से लागू सुसुप्ता अवस्था। बल से लागू सुसुप्ता अवस्था क्या होती है? तो बल से लागू सुसुप्ता अवस्था के बारे में हम देख लेंगे। यहाँ पर पॉइंट है, इसमें निष्क्रियता बीजों को गहरा लगाने से एवं प्रतिकूल स्थिति से उत्पन्न होती है। और दूसरा पॉइंट है, जंगली जई एवं फटुआ में तीनों प्रकार की सुसुप्तावस्था पाई जाती है। यह थर्स्टन ने थर्स्टन ने उन्नीस सौ उनसठ में एक रिपोर्ट में कहा था। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे क्विसेंस। क्विसेंस क्या होता है? बीज में पाई जाने वाली एक प्रकार की सुसुप्तावस्था को हम क्विसेंस कहते हैं। ये आपका इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है। नेक्स्ट देखेंगे खरपतवारों का वर्गीकरण। खरपतवारों का वर्गीकरण, अभी तक हमने सुसुप्तावस्था देखा, अब वर्गीकरण देखेंगे खरपतवार को किस किस प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है या किया गया है। इसमें पहला है जीवन चक्र के आधार पर वर्गीकरण के बारे में हम देखेंगे। तो जीवन चक्र के आधार पर पहला है एक वर्षीय खरपतवार। एक वर्षीय खरपतवार को जिसे हम एनुअल वीड्स कहते हैं, इसमें पहला पॉइंट दिया है वे खरपतवार जो अपना जीवन चक्र एक वर्ष या इससे कम अवधि में पूरा करते हैं, एक वर्षीय खरपतवार कह, कहलाते हैं। वे खरपतवार जो अपना जीवन चक्र एक वर्ष या इससे कम अवधि में पूरा करते हैं उसे हम एक वर्षीय खरपतवार। और अगला पॉइंट है एक खरपतवार अधिकतर बीजों द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो ये हुआ आपका एक वर्षीय खरपतवार। और इस एक वर्षीय खरपतवार को दो भागों में, दो वर्गों में बांटा गया है। तो पहला क्या है? खरीफ के खरपतवार। खरीफ के खरपतवार किसे हम कहते हैं? तो इस वर्ग के खरपतवार वर्षा के प्रारंभ यानी जून जुलाई में उगते हैं और वर्षा के खत्म होने अर्थात सितंबर अक्टूबर तक अपना जीवन चक्र पूर्ण कर लेते हैं। तो इसे हम खरीफ के खरपतवार के नाम से, एक वर्षीय खरीफ के खरपतवार के नाम से जानते हैं।
इसमें कौन कौन से हैं तो देख लेंगे। खरपतवार, पत्थर चट्टा या साठा या सेंथी या कारपेट वीड, जिसे हम पत्थर चट्टा के नाम से जानते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? ट्राइएंथेमा स्पीसीज। यह सभी खरीफ फसलों में उगता है। नेक्स्ट है जंगली धान, इकाइनोक्लोवा कोलोना, यह धान में लगता है। बार्नयार्ड घास, इकाइनोक्लोवा क्रिसगेली, यह धान में उगता है। नेक्स्ट खरपतवार देखेंगे जंगली चौलाई। जंगली चौलाई या पिगवीड, इसका वैज्ञानिक नाम है एमरेंथस विरिडिस, वानस्पतिक नाम है एमरेंथस विरिडिस, और यह मक्का, ज्वार व बाजरा में तीनों में, तीनों फसलों में मुख्य खरपतवार है। नेक्स्ट है कांटा चौलाई, यह एमरेंथस स्पाइनोसस इसका वानस्पतिक नाम है और यह मक्का, ज्वार व बाजरा तीनों फसलों में उगा हुआ पाया जाता है। नेक्स्ट है गोखरू कांटा, यह ट्राइबुल्स टेरिस्ट्रस इसका वानस्पतिक नाम है और यह सभी खरीफ फसलों में उगा हुआ पाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है हजार दाना। हजार दाना या फाइलेंथस निरूरी के नाम से, वानस्पतिक नाम से जाना जाता है और यह सोयाबीन, मूंग और उड़द में उगा हुआ देखा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे विष खपरा या साठ। विष खपरा या साठ या बेहरेविया डिफ्यूजा, इसमें दिया नहीं है, इस फसल में पाया जाता है, यहाँ पर ब्लैंक कर दिया है। अगला देखेंगे मकोय, सेलेनम नाइग्रम। सेलेनम नाइग्रम या सोयाबीन, मूंग, उड़द व मूंगफली तीनों खरीफ के फसलों में पाया जाता है, चारों खरीफ के फसलों में पाया जाता है उगा हुआ। नेक्स्ट देखेंगे मोथा या साइप्रस एरिया के नाम से जाना जाता है, साइप्रस एरिया, और यह मक्का, ज्वार और बाजरा में उगा हुआ देखा जा सकता है। नेक्स्ट है नूनिया, यह पोंटू लेका स्पीसीज वानस्पतिक नाम है इसका और यह मक्का वाली फसल में उगा हुआ ज़्यादातर देखा जा सकता है। नेक्स्ट है दुधी घास। दुधी घास यूफोर्बिया स्पीसीज इसका वानस्पतिक नाम है और यह ग्रीष्म ऋतु की खरपतवार की खरपतवार है ग्रीष्म ऋतु की। ग्रीष्म ऋतु में आप ज़्यादातर इसे देखते हैं जब खेत को गेहूं के बाद परती छोड़ दिया जाता है, उसमें ज़्यादातर उगते हैं, या फिर उसमें मकई या कोई भी जात की फसल लेते हैं तो उसमें भी उगा हुआ पाया जाता है और यह लगभग लगभग जुलाई अगस्त तक रहता है। नेक्स्ट है गाजर घास या कांग्रेस घास। गाजर घास या कांग्रेस घास, इसे पार्थेनियम हाइस्ट्रोफोरस के नाम से जानते हैं, इसका वानस्पतिक नाम है और यह अफसली क्षेत्रों में ज़्यादातर उगा हुआ पाया जाता है जहाँ पर फसल नहीं उगाए जाते हैं। अब दूसरा प्रकार देखेंगे एक वर्षीय का। एक वर्षीय का दूसरा प्रकार है रबी के खरपतवार, यानी रबी के एक वर्षीय खरपतवार कौन कौन से हैं तो इसको हम देखेंगे। तो रबी के खरपतवार हम किसे कहेंगे, सबसे पहले ये देख लेंगे। जो अपना जीवन चक्र चलाने के लिए उगते कम है, सितंबर या अक्टूबर माह में उगते हैं और जी मार्च अप्रैल तक अपना जीवन चक्र पूर्ण कर लेते हैं, उसे हम रबी के खरपतवार कहते हैं, रबी सीजन के खरपतवार कहते हैं। तो कौन कौन से खरपतवार हैं इसको देखेंगे।
कृष्ण नील एनागेलिस अर्वेंसिस इसका वैज्ञानिक नाम है और गेहूं या जौ में उगा हुआ देखा जा सकता है। बथुआ चिनापोडियम एल्बम इसका वानस्पतिक नाम है और गेहूं और जौ में उगा हुआ देखा जा सकता है। खरथुआ, एक बथुआ होता है, एक खरथुआ होता है, इसकी पत्तियां चौड़ी होती हैं। यह चिनापोडियम मुरैल के नाम से जाना जाता है और गेहूं या जौ में उगा हुआ देखा जा सकता है। प्याजी है एस्फोडिलस ट्यूनिफोलियस, यह चना में उगा हुआ ज़्यादातर देखा जा सकता है या कह सकते हैं चने का मुख्य खरपतवार है। नेक्स्ट है गेहूं मंडूसी या गेहूं का मामा या गुल्ली डंडा के नाम से हम किसे जाते हैं जानते हैं, फेलिस माइनस को जानते हैं, यानी इसका फेलिस माइनस क्या है, वैज्ञानिक नाम है गेहूं का और यह गेहूं में मुख्य रूप से उगा हुआ देखा जा सकता है। और इसके नियंत्रण के लिए क्या करते हैं हम, आइसोप्रोटायूरान का छिड़काव करते हैं। नेक्स्ट है जंगली जई। जंगली जई का वानस्पतिक नाम क्या है, एविना फेटुआ है और जौ और गेहूं में उगा हुआ देखा जा सकता है। पीली सैंजी यह मिलीलोटस इंडिका के नाम से जानी जाती है और चना और सरसों में उगा हुआ देखा जा सकता है। मिलीलोटस इंडिका इसका पीली सैंजी का वानस्पतिक नाम है। सत्यानाशी, सत्यानाशी का वानस्पतिक नाम क्या है, अर्जीमोन मैक्सिकाना और यह सरसों का मुख्य खरपतवार है। अर्जीमोन मैक्सिकाना सत्यानाशी का वानस्पतिक नाम है और यह सरसों का मुख्य खरपतवार है। ये पूछा जा सकता है, कई बार परीक्षाओं में प्रश्न बना हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे कासनी, सिंचोरियम इंटाइबस, इसका वानस्पतिक नाम है कासनी का सिंचोरियम इंटाइबस और यह बरसीम का मुख्य खरपतवार है। नेक्स्ट देखेंगे लटजीरा। लटजीरा अकाइरेंथस एस्फेरा, इसमें कोई फसल नहीं दिया है, ब्लैंक है। टर्मे टमरबेल या कस्कुटा स्पीसीज के नाम से जाना जाता है और रिजका में उगा हुआ पाया जाता है। ये थे एक वर्षीय खरपतवार जो रबी और खरीफ सीजन के थे। नेक्स्ट देखेंगे द्विवर्षीय खरपतवार। जीवन चक्र के आधार पर दूसरा वर्गीकरण है द्विवर्षीय खरपतवार, जिसे बाइनियल वीड्स के नाम से जाना जाता है। इसमें पहला पॉइंट है, इस वर्ग के खरपतवार अपना जीवन चक्र दो वर्ष में पूरा करते हैं और प्रथम वर्ष में वानस्पतिक वृद्धि करते हैं तथा दूसरे वर्ष में बीजोत्पादन बीजोत्पादन करते हैं। यानी पहला वर्ष इनका बीत जाता है वानस्पतिक वृद्धि में और दूसरा वर्ष में ये बीज उत्पादन करके बीज को बनाते हैं और प्रसारण करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे दूसरा दूसरा पॉइंट है जैसे जंगली गाजर, जिसे डॉकस स्पीसीज के नाम से जानते हैं, और जंगली गोभी लूनिया एस्पेलिनो एस्पेलिनीफोलिया स्प्लेनीफोलिया लूनिया स्प्लेनीफोलिया और जंगली प्याज कासनी एवं खाकी वीड। ये जो वीड हैं ये द्विवर्षीय खरपतवार हैं और कासनी या एक वर्षीय, द्विवर्षीय एवं बहुवर्षीय खरपतवार का उदाहरण है। कासनी जो है आपका तीनों वर्षीय में आता है। नेक्स्ट है बहुवर्षीय खरपतवार।
तीसरा वर्गीकरण है जीवन चक्र के आधार पर खरपतवारों का। तो बहुवर्षीय खरपतवार जिसे पेरिनियल वीड्स के नाम से जानते हैं। तो पहला पॉइंट दिया इसमें, वे खरपतवार जो अपना जीवन चक्र दो से अधिक वर्षों में पूरा करते हैं तथा जिनका प्रसारण वानस्पतिक भागों द्वारा होता है, जैसे जड़, तना, राइजोबियम, बल्ब, ट्यूबर इत्यादि से अपना क्या करते हैं, प्रसारण करते हैं। इसमें उदाहरण देख लेंगे कौन कौन सा है। तो उदाहरण है जैसे मोथा, जिसे साइप्रस रोटेंडस के नाम से वानस्पतिक नाम से जानते हैं, हिरनखुरी, दूब घास, इसका वानस्पतिक नाम क्या है दूब घास का, साइनोडॉन डॉक्टिलॉन, और कास, सैकरम स्पॉन्टेनियम, झरबेरी, इसका वानस्पतिक नाम है जीजिफस रोटेंडिफोलिया और लेंटेना कैमरा अगला है, और गाजर घास, नागफनी, जलकुंभी एवं बरू या जॉनसन घास, जिसका वानस्पतिक नाम क्या है, सोरगम हेल्पेंस, यह ज्वार बाजरा का खरपतवार है। ये सब क्या है, बहुवर्षीय खरपतवार है। और <coughs> नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, <coughs> हिरणखुरी, हिरणखुरी कनोलुलस अर्बेंसिस इसका वानस्पतिक नाम है और फील्ड या फील्ड बाइंड वीड के नाम से ये जाना जाता है, हिरणखुरी कन्वोलुलस अर्बेंसिस। यह गेहूं का आपत्तिजनक Objectional खरपतवार है जो मृदा क्षरण को रोकता है, या फील्ड बाइंड वीड के नाम से जाना जाता है। कई बार यहाँ से प्रश्न परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, आपके लिए परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन जरूर कर सकते हैं इसे। नेक्स्ट है बीज पत्र के आधार पर वर्गीकरण। बीज पत्र के आधार पर वर्गीकरण के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो यह दो प्रकार का होता है, इसमें पहला है एक बीजपत्री, दूसरा है द्विबीजपत्री। एक बीजपत्री को संकरी पत्ती वाले खरपतवार और द्विबीजपत्री को चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार के नाम से हम जानते हैं। इसमें एक बीजपत्री में देख लेंगे तो पहला पॉइंट है, एक खरपतवार टू फोर डी के प्रयोग से नष्ट नहीं होते हैं, जबकि चौड़ी पत्ती खरपतवार वाले द्विबीजपत्री वाले टू फोर डी के प्रयोग से नष्ट हो जाते हैं। इसमें उदाहरण है एक बीजपत्री का मोथा साइप्रस रोटेंडस अपवाद व नष्ट हो जाता है, केवल एक ऐसा मोथा है जो टू फोर डी से नष्ट हो जाता है, यह अपवाद कहा जाता है एक बीजपत्री का। और दूसरा है बथुआ, यह चिनापोडियम एल्बम के नाम से जाना जाता है, इसका उदाहरण है द्विबीजपत्री का। नेक्स्ट है दूब घास। दूब घास उदाहरण है, या इसको साइनोडॉन डेक्टिलान के नाम से जाना जाता है। लटजीरा इकाइरेंथस एस्पेरा के नाम से जाना जाता है लटजीरा को। और मकरा एक बीजपत्री है, डेक्टाइलोक्टियम अजिप्टिकम, डेक्टाइल डेक्टाइलोक्टियम और अजीपटिकम इसका वैज्ञानिक नाम है मकरा घास का। और कृष्णनील जो कि द्विबीजपत्री खरपतवार है, इसका एनागेलिस अर्बेंसिस वानस्पतिक नाम है। नेक्स्ट है एक बीजपत्री खरपतवार जंगली धान, जिसे इकाइनोक्लोवा स्पीसीज के नाम से जानते हैं। हिरनखुरी द्विबीजपत्री है, कन्वोलस अर्बेंसिस के नाम से जाना जाता है। गुल्ली डंडा जिसे फेलिस माइनर के नाम से जानते हैं, यह एक बीजपत्री है। सत्यानाशी सत्यानाशी द्विबीजपत्री, जिसे अर्जिमोन मैक्सिकाना के नाम से जानते हैं। जंगली जई एक बीजपत्री है जिसको एविना फेटुआ के नाम से जानते हैं। जंगली चौलाई जिसे एमरेंथस विरिडिस के नाम से जानते हैं, यह द्विबीजपत्री खरपतवार है। और एक बीजपत्री में लास्ट उदाहरण है बरू घास, जो सोरघम हेल्पेंस के नाम से जाना जाता है। और खरतुआ जो होता है द्विबीजपत्री होता है और चिनापोडियम मुरैल के नाम से जाना जाता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी साथियों का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।